Hello guys, welcome back to my channel. दोस्तों, आज की रेसिपी है राजस्थान की फेमस बड़ी papad ki sabzi. इसे राजस्थान में बहुत ही पसंद किया जाता है और ये आप सबको भी बेहद पसंद आने वाली है। जब भी आपके घर पर कोई सब्ज़ी ना हो तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें, आपको ये बहुत पसंद आएगी। तो आज की ये रेसिपी मैंने बहुत ही आसान तरीके से बताई है, तो आप अपने घर पर इसे ज़रूर बनाइएगा और मुझे कमेंट में बताइएगा कि आपको ये सब्ज़ी कैसी लगी। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया है ताज़ा दही वन फोर्थ कप और इसे हम अच्छे से बीट कर लेंगे ताकि ये बिल्कुल चिकना हो जाए, अच्छे से मथ जाए। तो आप देख सकते हैं दही अच्छे से मथ चुका है। तो दोस्तों, यहाँ पे मैं आप लोगों को एक टिप देती हूँ, जब भी आप कोई दही की सब्ज़ी घर पर बनाते हैं तो अगर आपका दही फट जाता है तो यहाँ पे एक चुटकी आप इस स्टेज पर इसमें बेसन मिला दीजिए और उसे अच्छे से मिक्स कर दीजिए, तो आपका दही कभी भी फटेगा नहीं। तो यह मैंने बेसन मिक्स कर दिया है दही में। अब मैं इसमें वन फोर्थ कप ही पानी भी मिक्स कर दूंगी और दोनों को फिर से अच्छे से मिक्स कर लूँगी। तो ये हमारा दही का बैटर तैयार हो चुका है। अब हम इसमें स्वाद के अनुसार थोड़ा सा नमक मिलाएंगे। हाफ टी स्पून के हिसाब से हम इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे और हाफ टी स्पून ही हम इसमें लाल मिर्च डालेंगे और वन टीस्पून हम इसमें धनिया पाउडर डालेंगे और थोड़ी सी अजवाइन को हम इस तरीके से हाथों के बीच में रब करते हुए डालेंगे। इससे इसकी खुशबू और बढ़ जाएगी और टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। तो अब इन सारी चीज़ों को हम एक तरफ रखते हैं और आगे की प्रिपरेशंस शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई ली है, उसमें मैं वन टीस्पून घी डालूंगी। आप इसमें तेल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो ये मूंग दाल की बड़ी है, तो मेरे पास इस तरीके की बड़ी है, आपके पास जो भी हो आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम दो मिनट के लिए धीमी आंच पर बड़ी को अच्छे से भून लेंगे। तो बड़ी अच्छे से भून चुकी है, आप देख सकते हैं। तो अब इसी स्टेज पर हम इसमें डालेंगे एक कप पानी और थोड़ा सा इसमें मिलाएंगे हम नमक, जिससे कि हमारी बड़ी अच्छे से पक जाए। और इसे हम अच्छे से मिक्स करते हुए इसे ढक कर हम पकाएंगे जब तक कि बड़ी अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए। तो चलिए अब हम इसे ढक देते हैं और आंच को हम धीमी कर देते हैं और इसे पकने देते हैं। तो यहाँ पे पाँच से सात मिनट में लगभग बड़ी पककर तैयार हो जाती है। तो आप देख सकते हैं ये बिल्कुल फूल कर साइज़ में डबल हो गई है और पानी भी बिल्कुल नहीं है और ये बिल्कुल सॉफ्ट हो चुकी है। ये देखिए। तो अब हम इसमें मिक्स करेंगे दही वाला मिक्सचर जो हमने पहले से प्रिपेयर करके रखा हुआ था। तो इस वक्त आंच बिल्कुल धीमी कर दें आप और दही के मिक्सचर को डालते ही हम इसे लगातार चलाएंगे जब तक कि इसमें उबाल ना आने शुरू हो जाए। तो इस वक्त दोस्तों ध्यान रहे हमारी आंच धीमी ही होनी चाहिए और इसे हम तब तक चलाएंगे जब तक दही में उबाल ना आ जाए। तो आप देख सकते हैं दही में उबाल आना शुरू हो चुका है।
अब हम इसमें वन फोर्थ कप पानी मिक्स करेंगे। हमने जिसमें दही घोला था उसी में हम पानी लेकर अच्छे से उसे साफ़ करते हुए इसमें वो ऐड कर देंगे। तो अब इसे एक बार इस तरीके से हिला दें और इसे दो मिनट के लिए धीमी आंच पर और पकने दें। तो दो मिनट हो चुके हैं। तो ये हमारी सब्ज़ी बनकर तैयार हो चुकी है। आप देख सकते हैं इसका कितना खूबसूरत कलर आया है और बड़ी भी अच्छे से पककर तैयार हो चुकी है। तो अब इसी स्टेज पे हम इसमें मिलाएंगे मूंग दाल के papad. यहाँ पे मैंने मूंग दाल के papad लिए हैं और इन्हें हम बड़े टुकड़े करके इस तरीके से अलग-अलग फैलाएंगे। अगर हम एक साथ डाल देंगे तो ये आपस तो हमें इस, इस तरीके से इसे अलग-अलग करते हुए ग्रेवी में मिक्स करना है ताकि ये एक दूसरे से चिपके ना और सौगी ना हो। तो मैं जैसे कर रही हूँ आप भी बिल्कुल वैसे ही कीजिएगा। तो आप देख रहे हैं दोस्तों ये सब्ज़ी बनाना कितनी आसान है ना। तो जब भी आपके घर पे सब्ज़ी ना हो तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें, आपको ये बहुत पसंद आएगी। तो हम इसे एक से आधा मिनट के लिए अच्छे से कुक कर लेते हैं। तो यहाँ पे सब्ज़ी बनकर तैयार हो चुकी है। तो अब हम इसमें लगाएंगे बघार। तो चलिए अब हम इसमें बघार की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया है वन टेबलस्पून घी। आप चाहें तो तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं आप। घी यहाँ पे गर्म हो चुका है। तो अब मैं इसमें आधा चम्मच जीरा डालूंगी और आधा चम्मच राई डाल दूंगी और साथ में इसमें डालूंगी वन फोर्थ टीस्पून हींग। तो ये सारी चीज़ें अच्छे से तड़क गई है। अब हम आंच को बंद करेंगे और इसमें हम डालेंगे लाल मिर्च। तो यहाँ पे मैंने कश्मीरी लाल मिर्च का इस्तेमाल किया है। अब ये बघार हम डालेंगे सब्ज़ी के ऊपर। तो लीजिए हमारी सब्ज़ी बनकर तैयार हो चुकी है। तो राजस्थान की फेमस badi papad ki sabzi आप भी घर पर बनाइए और मुझे ज़रूर बताइएगा कि आज की रेसिपी आपको कैसी लगी। वीडियो अगर पसंद आता है, थोड़ा भी हेल्पफुल लगता है तो इसे एक लाइक ज़रूर करें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं मिलती हूँ अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक अपना ख्याल रखें और स्वस्थ रहें। Thank you.